टिक टॉक स्टार Sonali Phogat, वरिष्ठ भाजपा नेत्री, जो चुनाव से पहले टिकटॉक को लेकर काफ़ी सुर्खियों में रही थी और जब उन्होंने कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई के खिलाफ आदमपुर से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, उस समय वह खास तौर पर सुर्खियों में आ गई थी कि जब उनकी टिकटॉक से जुड़ी वीडियो को काफ़ी लोगों ने शेयर किया था और सोशल मीडिया पर एक तरह से सोनाली फोगाट ने धमाल मचा दिया था। चाहे सोनाली फोगाट आदमपुर में विधानसभा चुनाव नहीं जीत पाई हो, लेकिन टिकटॉक को लेकर वह पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध हो चुकी है। जी हाँ, अब सोनाली फोगाट से जुड़ा एक मामला बड़ा संज्ञान में आया है। जानकारी के अनुसार सोनाली फोगाट दीपावली के मौके पर अपने गांव फतेहाबाद जिले के भूथन गांव में गई हुई थी। इस दौरान वह कार्यकर्ताओं से मिल रही थी और कार्यकर्ता उन्हें दीपावली की शुभकामनाएं देने के लिए उनके आवास पर जुटे हुए थे। इसी दौरान बताया जा रहा है कि रात्रि को जब उसके साथ उसकी बहन व उनका जीजा वहां पर मौजूद थे तो किसी बात को लेकर तीनों में कहा सुनी हो गई और सोनाली फोगाट ने पुलिस को शिकायत देकर आरोप लगाए हैं कि उनके साथ उनकी बहन व जीजा ने मारपीट की तथा जान से मारने की धमकी भी दी। इसकी सोनाली फोगाट की शिकायत पर फतेहाबाद पुलिस ने टिकटॉक स्टार सोनाली फोगाट के जीजा व बहन के खिलाफ मारपीट करने व जान से मारने की धमकी देने के आरोप में मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है। गौरतलब है कि सोनाली फोगाट एक बड़ी कलाकार हैं और जब टिकटॉक स्टार की उनकी वीडियो वायरल हुई थी तो उन्होंने काफ़ी प्रसिद्धि पाई थी। इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी ने टिकटॉक स्टार सोनाली फोगाट को कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई के खिलाफ आदमपुर में चुनाव मैदान में उतारा था। उन्होंने कुलदीप बिश्नोई को काफ़ी टक्कर भी दी, लेकिन वह चुनाव हार गई थी। उसके बाद पूरे भारतवर्ष में सोनाली फोगाट टिकटॉक स्टार को लेकर प्रसिद्ध हो चुकी हैं। अब सोनाली फोगाट के साथ उसकी बहन व जीजा द्वारा मारपीट करने का मामला बड़ा संज्ञान में आया है और यह पूरे चर्चा का विषय बन चुका है। पुलिस भी अब इस मामले में जांच करने में जुट गई है। वहीं दूसरी ओर जैसे ही टिकटॉक स्टार सोनाली फोगाट के समर्थकों को इस बात की जानकारी मिली कि सोनाली फोगाट के साथ उसकी बहन व जीजा ने मारपीट की है, तो कहीं ना कहीं उसके समर्थकों में भी मायूसी छा गई और रोष बन गया है। सोनाली फोगाट से करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं और उनकी भावना कहीं ना कहीं इस घटना से आहत बताई जा रही है। Sonali Phogat पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्धि पा चुकी है और एक बड़ी स्टार ही नहीं बल्कि बड़ी नेता भी बन चुकी है। भारतीय जनता पार्टी के कदावर नेताओं में Sonali Phogat का नाम लिया जाता है।